चार अरब लोगों को आप पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसी कंट्री से लागे हिंदुस्तान में कहां रखेंगे? दिल्ली, बॉम्बे, भोपाल, जगा कहां है? उनको नौकरियां क्या देंगे? मुझे एक बास बताएं, आप में से किस-किस के पास अच्छी नौकरी है? पकड़ा देंगे तो ये होगा. हम सबसे सबसे बड़ी गलती ये हुई है कि हमने जिस गवर्मेंट को इलेक्ट किया है, इट इस बाइट इस बाइट इस इन दे फेस. जो डिशरी क्या खर रही है? सो आप देख रहे हैं? मैं लौ स्टूडेंट हूँ. मैं कॉंस्टिटूशन जैसे सब्जेक्ट्स को पढ़ती हूँ. ये जो कहते हैं ना कि बच्छे टेरिस्ट है. जो सुबह लोग बैठके चाय पे ये सब्जेक्ट्स के बारे में पढ़ते कोई मुझे बता दे कि ये गलत है. मैं तो आपको मूर्स समझूगी. इसमें गलत क्या है? आपको डिसेंट में और आपको… हम लोग… वी आर शोइंग आपने पुलिस का अभी नाम लिया कि पुलिस के अकर रही है. जैसे जेनियो की घटना होई है कही नहीं पुलिस पर एक कि पुलिस ने ठीक से काम नहीं किया. एक पुलिस वाले का काम नहीं है कि वो यूनिवर्सिटी के अंदर एंटर करके 15 दिसेंबर और 5 जानवरी की रात को और शाम में क्या हुआ है? मैं बिल्कुल कंडेम करती हूं उस हरकत को. 15 को आप जामिया के अंदर आते हैं. I was a part of the protest. आप अंदर आते हैं, आप बच्छों को लाठी चार्ज करते हैं. आप कहते हैं कि हमारे पास परमिशन थी. और फिर जब पास्तारी को आप यूनिवर्सिटी के अंदर जाते हैं, आप गून्स को, आप गुंडों को रोक नहीं सकते हो प्रॉपर्टी आप हमारे मूँ पे आगे हमको बता रहे हो, कितना और बेवकूफ बनाओगे जन्ता हो. लोग यह तो जान दे हैं कि पुलिस तो सरकार करेंडर में होती है, और जैसे सरकार आदेश करेंगी वैसी पुलिस काम करेंगा. This is World War 3. सारी फोर्स एक बंदा कंट्रोल कर रहा है. जुटीशियरी को एक बंदा कंट्रोल कर रहा है. यह वो वक्त है जब दुनिया खतम होगी, जब यह देश खतम होगा. अब भी अगर लोग नहीं बोलेंगे, तो देश खतम होगा. आप हिंदु मसलमान को बाट रहे हो. This is the most sick thing one can do. लिखी थी यह चीज़ है, 370, NRC, CAV, सब कुछ बताया गया था. बट हम इंदुस्तानी, मैं खुद, मैंने किसी पार्टी का मैनिफेस्टो नहीं पड़ा है. हमने यह चीज़ पड़ी ही, हमें नहीं पता था. अब जब जाके मैंने पड़ा तो मुझे रियलाइज हुआ कि विमेन सेफटी और डॉलपमेंट यह तो इनके इशूस ही नहीं है. इनको तो कुछ और ही करना है, इनको तो मजे लेने है. तो यह इनके कभी इनका कंसेप्ट ही नहीं था यह. विमेन सेफटी और यह आप मुझे बाल पताये, दिन भर में कितने रेप होते हैं, आपको आप दे सकते हैं, रात में दो बज़ अपनी मा को अकेले साड़क पर निकलने दोगे, मैं तो नहीं निकलने दोगी. तो अब बताये मुझे कि इस देश में रह रह रहा है. जिस देश में पुलिस घटना के आदे घंटे के बाद पहुंचे और युनिवरसिटी में शाम के पूरी इस्तिती बनी है, उनके कारण ये ऐसी इस्तिती बनी है, टाइम लगेगा इसा पर निकलने में. सब को पताये जो लोग बाहर निकल के बात कर रहे हैं, इस इस यूसाइड. वट वी आ टूइं इस यूसाइड. हमें नहीं पता है हमारी जान के हमारी गर्दनों पर तलवार लटक रही हो हम कब मर सकते हैं, बट इसका ये मतलब नहीं है, हम बोलना मंद कर देएं. इस इस हम उनको ब्लेम भी नहीं कर सकते हैं, इस इस सिंक मेंटालिटी, आप आरे से स्कूल्स बना रहे हो, बच्चों को भेज रहे हो, वीडियोज वाइरल हो रही है, जाओ जाके मंदर मस्जिद तोड़ो, क्या बच्चे हैं वो, जिस उमर में उनके हाथ में पेंसिल किताब पक मुझे मेरी डिगरी खत्र में लग रही है, मैं लॉग कर रही हूँ, ठीक है, मुझे अपनी डिगरी यूजलेस लगती है, क्या फाइदा ऐसे डिगरी का, मोधी जी ने कॉंस्टिटूशन की कसम खाई थी, कॉंस्टिटूशन को बरभाद करने की नहीं, I am sorry, वो बरभाद कर रहे है, क्या है ये? आप लोगों को लाने की बात कर रहे हो, रखोगे कहां, अपने लोग आप से खुश नहीं है? बारुन जेटली सर ने जब वो डियू में लेल भी कर रहे थे उन्होंने एक स्टूटेंट मुवमेंट शुरू करा था जिसके बाद बीजेपी गवर्मेंट इस्टाबलिश हुई वो लोग खुद इस तरीके से लाइम लाइट में आये उन्होंने इस पूरे प्रोटेस्ट क छोड़ेगा है ना उनके ओपर डंडे बरसाएगा इन फाक्ट उन्होंने जैप्रबाश नरायन को उठागे एक पूरी गवर्मेंट गिरा दी और आप हमें बता रहे हो कि आप क्या कर रहे हो हमारे पास दिमाग है हमारे पास एजूकेशन है एंड दाटे जार वेपिन वी यूज इट हम हेटरेड नहीं फैलाते हैं हम पड़ते हैं वी टीच एंड वी प्रीच दिस इस वट वी तू